नमस्ते मैं कंचन गुपता सभी विश्वकी माताओं को मां को नमस्कार करते हुए कुछ सुनाना चाहती हूँ अपना लिखा कुछ सुनाऊंगी आज हैपी मदस्टे पे मां के गुणों को संसार के सभी बनों की लकणियां इकठी करके कलम बनाई जाए और सातूं महासागरों को समुंदरों के पानी को मिलाकर सियाही बनाई जाए तो भी मां के बारे में जो लिखा जाएगा वो मां के किरदार व्यक्तित्व परसनेलिटी के आगे बहुत छोटा है मां वे सूरज है जिसके आगे जिसके लिए जिसकी शक्ति और गुनों का हम वर्नन नहीं कर सकते हम मां को गिने चुने शब्दों में कुछ लवजों में बांध नहीं सकते जीवन का एक गीत है मां घर घर में संगीत है मां मां की लोरी मां का दूद अम्रित है और जीवन है सब त्योहारों में सबसे सुन्दर शुब करता एक रीत है मां तेरी मां और मेरी मां की व्रिंदा है तुलसी है नक्षत्रों में अभिजीत है मां मावे बंधन है जो प्रेम पाश में बांधे रखती है मां की तुलना कौन करे त्याग मई बस मीत है मां भगवान भी सर को जुकाते हैं हनुमान से बढ़कर अंजनी है मां आखों का अंजन है मां आखों का काजल है मां मां दुरका है मां है भारती और घर की लक्ष्मी है मां जिस घर में मां नहीं होती उस घर में किस्मत है सोती अपने बच्चों की देख भाल में अपना जीवन निचावर करके ममता के बीजों को बार बार बोती है मां तेरी मां और मेरी मां ऐसी ही होती है मां ये कविता बहुत बड़ी है किसी रोज जरूर सुनाऊंगी इस छोटी सी कविता को सुनने के लिए आप सबका धन्यवाद अपने माबाप को इतना प्यार दें इतना प्यार दें जो इस धरती पेना समाए आपकी सेवा आपका प्यार उनके प्यार के आगे ऐसा है जैसे एक समुंदर में माबाप के प्यार के सागर में आपकी सेवा की केवल एक बूंद बहुत दुख होता है जब आज के जमाने में हमारे देश में 90 प्रतिशत माबाप बुजुर्ग अपने ही बच्चों द्वारा प्रताडित हो रहे हैं बहुत शरम की बात है हमारा धर्म तो सर्वो परी था हमारी संस्कृति संसकार विश्व गुरू थे हम परंतु हम अपने ही बुजुर्गों को प्रताडित कर रहे हैं कृपया अगर इस धर्ति को बचाना है फिर से प्रलय आने से इस धर्ति को उबारना है भूमी को उबारना है तो भुजुर्गों की कदर करें माबाप की थोड़ी सी सेवा करें ज्यादा नहीं थोड़ी सी तो करें मुझे सुनने के लिए thank you, धन्यवाद, many many thanks, शुक्रिया